आज की इस परिचर्चा में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और vasant पंचमी पे जैसा कि हम जानते ही हैं कि सर्दी जाती है और एक नए मौसम की शुरुआत होती है, उत्साह की। प्रकृति आपको और हमारे चारों ओर के वातावरण में एक उत्साह का निर्माण करती है और vasant का उत्सव उसी के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। आज की जो हम परिचर्चा करने जा रहे हैं उसके दो विशेष कारण हैं। एक तो आज वीर बालक hakikat rai का बलिदान दिवस है और दूसरा आज वसंतोत्सव है। सरस्वती पूजन आज का विधान किया गया है, आज के दिन किया जाता है। और साथ ही साथ इसका एक पक्ष और भी है जिसे मदनोत्सव कहते हैं, उसका भी आज के दिन उत्सव के रूप में, सेलिब्रेशंस के रूप में उसको भी मनाया जाता है। और सामान्य रूप से आप और हम सभी जानते हैं कि जब उत्सव की बात होती है तो उसमें लोक चित्त में दो ही मुख्य बातें होती हैं, एक तो अच्छा खाना पीना और दूसरा कि कोई इस तरह की क्रीड़ा, खेल कूद या कोई जिसमें हंसी हो, मजाक हो और खूब सारा आनंद का वातावरण हो। यही दो पक्ष सामान्य रूप से लोक चित्त में रहते हैं। लेकिन जैसे ही आप थोड़ा गहरे से और व्यापक दृष्टि से इसको देखने लगते हैं और तलाश करने लगते हैं कि इस तरह की परंपराएं भारत में कैसे विकसित हुई, कैसे उनका आरंभ हुआ और किस रूप में वो हमारे सामने उभर कर आई हैं वर्षों से, तो उनके चर्चा करने के लिए हमें उनके गहरे जो बीज हैं, जहां से वो परंपरा के रूप में उभरते हैं और पूरा वट वृक्ष के रूप में हमारे समाज में विकसित होते हैं, तो उनको समझने के लिए हमारा आज का ये प्रयास है। उत्सव तो सभी मनाते हैं, लेकिन उत्सव मनाने के पीछे जो सामाजिक मनोविज्ञान है, सामाजिक व्यवहार है, व्यक्ति का व्यवहार है और बहुत सारी चीजें हैं जो आगे चल करके हम देखेंगे। तो उन सब बातों को सोचने समझने के लिए और अपनी दृष्टि का विस्तार करने के लिए आज हमने इस पर चर्चा रखी है कि सारस्वत साधना एवं सौंदर्य का अनुसंधान। क्योंकि vasant का सीधे सीधे संबंध सरस्वती से है, तो उस सरस्वती का जो रूप हम देखते हैं, जो कि मैं आगे अभी आप लोगों के साथ साझा करूंगा, उस सरस्वती का रूप, उसका व्यवहार और उसकी हमारे साथ जुड़ी हुई जो भावनाएं, आस्थाएं आदि आदि हैं, क्रियाएं हैं, उन सबको आज हम समझने का प्रयास करेंगे।
जैसा कि मैंने आप लोग स्लाइड पे देख रहे हैं और मैंने ये कहा था कि आज दो महत्वपूर्ण विषय हैं और दो विपरीत भाव एक साथ आज के इस चर्चा में जुड़े हुए हैं। पहला भाव तो है कि जो बलिदानियों के लिए हम एक श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं कि पंजाबी हिंदू जो एक वीर hakikat rai है, बालक वीर hakikat rai, जिसने 14 वर्ष की उम्र में अपना बलिदान दिया, उसको हम अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। और फिर उसके बाद दूसरा जो नितांत एक अलग ही भाव है, जिसे हम सारस्वत भाव कह सकते हैं, उत्साह और उत्सव का भाव कह सकते हैं, उसको हम देखने का प्रयास करेंगे। भारत की परंपरा में बलिदानों का एक बड़ी लंबी परंपरा है और मुझे लगता है कि जहां तक मेरी नजर जाती है कि ऋषि दधीची का सबसे पहला अपना बलिदान देना है, और फिर हमने देखा कि उसमें कई राजाओं ने अपना धर्म के लिए बलिदान किया। बल्कि बलिदान केवल इतना ही नहीं रुका रहा कि वो बलिदान पशु पक्षियों के लिए भी है कि अगर कोई शरणागत पक्षी भी आ गया है तो उसके लिए भी उन्होंने बलिदान किया। और पूरा सामर्थ्य होने के बाद बलिदान देना ये अपने आप में एक भारतीय परंपरा का एक वैशिष्ट्य है। लेकिन ये बलिदान क्यों दिया जाता है और क्यों किया गया, तो उसका जो एक कारण मुझे दिखाई देता है गीता में जो हमें देखने को मिलता है तीसरे अध्याय के 35वें श्लोक में कि श्रेयान स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात् स्वधर्मे निधनं श्रेयः परधर्मो भयावह। कि दूसरे का गुण से युक्त यदि धर्म है भी तो भी वो स्वीकार्य नहीं, और अपना अगर गुण रहित धर्म भी है तो भी वो स्वीकार्य है और उसको जो है कभी त्यागना नहीं चाहिए। और ये बात हम देखते हैं कि गुरुदत्त के उपन्यास में जहां पर उन्होंने पूरा व्यापक रूप से उसका चरित्र चित्रण को किया है। गुरुदत्त ने, आप सभी जानते ही होंगे, हिंदी के प्रसिद्ध उपन्यासकार रहे हैं, लेकिन आजकल उनको नहीं पढ़ाया जाता, लेकिन उन्होंने इसके विषय में बड़े व्यापक रूप से लिखा है। और भी कई सारी चीजें आप देख सकते हैं कि जो हम इस बलिदानी बालक के विषय में हम जानते और समझते हैं। समय वही मुस्लिम पीरियड है, और उससे पहले कि मैं घटना बहुत संक्षेप में आप लोगों के साथ साझी करूं, उनका पूरा नाम जो है hakikat rai बाखमलपुरी है। सियालकोट में पैदा हुए और मृत्यु लाहौर में हुई, जहां पर उनके गर्दन जो है वो एक जल्लाद के द्वारा, मुस्लिम जल्लाद के द्वारा काटी गई और वहां के नवाब के द्वारा। और पिता भागमलपुरी, और क्योंकि तब बच्चों में ही शादियां हो जाती थीं तो उनकी पत्नी का नाम सती लक्ष्मी देवी है। और बटाला में भी इनका हमें जो है वो समाधि स्थल मिलता है।
और इसके अतिरिक्त हमें बड़ी रुचिकर बात है कि 1782 में अग्र सिंह नाम के एक कवि ने, पंजाबी कवि ने जो है hakikat rai के बलिदान पर पंजाबी में लोकगीत लिखा जो बड़ा प्रसिद्ध हुआ। उसके बाद कुछ रेफरेंसेस ऐसे भी मिलते हैं कि जहां पे महाराजा रणजीत सिंह ने hakikat rai के प्रति जो अपना विशेष स्नेह दिखाया है और उनके लिए एक समाधि निर्माण भी कराया, वो भी अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है। और फिर 1905 से 1910 के दशक में बंगाली लेखकों ने निबंध लिखे हैं वीर बालक hakikat rai के ऊपर। और एक अंतिम जो बात है कि आर्य समाज में वीर बालक hakikat rai के लिए धर्मवीर नामक एक नाटक भी प्रस्तुत किया, जो उस समय में बड़ा प्रचलित भी अपने समय में रहा। अंग्रेजों के टाइम में स्वतंत्रता संग्राम के पश्चात ये चीजें हुई। हुआ केवल मात्र यही था कि बच्चा फारसी पढ़ने के लिए जाता था मदरसे में, और वहां पर एक दिन उस्ताद की अनुपस्थिति में बाकी बच्चों के साथ इस बालक का जो है वो विरोध हो गया। विरोध भी कहाँ हुआ कि जब उन बच्चों ने, मुस्लिम बच्चों ने हिंदू देवी देवताओं को खूब अभद्र भाषा में बातें कही और अन्य बातें सारी हुई, और फिर उसके बदले में hakikat rai ने केवल इतना ही कहा था कि यदि तुम इस तरह की अनुचित बात कहोगे तो मैं तुम्हारे अगर उन पैगंबरों के बारे में कुछ कहूं तो कैसा लगेगा। और इस बात का बतंगड़ जब बन गया और उसके बाद मौलवी के आने पर उनको शिकायत की गई और मौलवी ने आगे वो सारी बातें कही जाकर के नवाब को जब बताई, तो फिर वहां पर जो उनके लिए एक दंड विधान किया गया उसमें उनका बलिदान निश्चित हुआ। हालांकि उससे पहले उनको कहा भी गया कि आप अगर धर्म परिवर्तन कर लेते हैं तो आपको क्षमा किया जा सकता है अगर आप मुस्लिम बन जाते हैं, लेकिन उस 14 वर्ष के बच्चे ने उसको स्वीकार नहीं किया और अपना बलिदान दिया। तो ऐसे उस बालक को हम सभी लोग अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और आज की चर्चा की ओर अग्रसर होते हैं, क्योंकि ये कुछ ऐसे पात्र हैं जिनको हम इतिहास में इग्नोर करते ही चले गए। कम से कम हिंदू इतिहास में ऐसे बहुत सारे पात्र हैं जिनको हम इग्नोर करते रहे हैं, लेकिन समय आने पर अगर उनको स्मरण कर लिया जाए तो मुझे लगता है कि ये एक उचित बात होगी। आज के मुख्य विषय की ओर हम अग्रसर होते हैं। आप सभी परिचित हैं और जैसा कि मैं शुरू में कह ही आया हूं कि vasant उत्सव है, और सरस्वती पूजन का विधान आज के दिन किया जाता है और इन सभी श्लोकों से आप परिचित हैं, मैं उसमें समय ज्यादा नहीं ले रहा। आप सभी जानते ही हैं, या कुंदेन्दु तुषार हार धवला से लेकर के भगवतीम बुद्धि प्रदाम शारदाम तक के सभी बातों से आप अवगत ही हैं और हो सकता है स्मरण ही हो आप लोगों को। लेकिन दो तीन बातें जो मैं आप लोगों के साथ साझा करना चाहता हूं, जो विषय से सीधे सीधे संबंधित हैं। दो बातें हैं कि हम ये सारस्वत साधना क्या है और इसका अभिप्राय क्या है और क्यों इसके ऊपर चर्चा की जानी चाहिए। ये दो बातें मैं आप लोगों के साथ साझा करना चाहता हूं एक भूमिका के तौर पे। स्लाइड के ऊपर अगर आप नीचे वाला थोड़ा सा पक्ष देखें, उसमें पहला जो सारस्वत साधना की आवश्यकता लगती है वो ये है कि व्यक्ति की दृष्टि जो है, क्या वो उसके वाणी के लेखन और वाचन का जो सामंजस्य का स्तर है, क्या वो दोनों में बराबरी है कि नहीं है। कि जो व्यक्ति की दृष्टि है और जो वो लिखता है या वो बोलता है, दोनों में कोई सामंजस्य बैठता है या नहीं बैठता, तो शायद क्या इसलिए सारस्वत साधना करनी अपेक्षित होती है। और दूसरा जो है वो सौंदर्य पक्ष है, जहां पर वाणी का एक और स्व सौंदर्य है जिसे हम छंदों में और अलंकारों आदि में प्रयोग करते हैं। यहाँ मात्रा की गलती है, वर्ण की गलती हो गई हुई है, कहीं मिस्टेक बीच में छूट गया है, टाइपिंग मिस्टेक। और दूसरी तरफ जो है वाणी के जो निहितार्थ हैं, जो जिन्हें हम वस्तुअर्थ, वस्तु के अर्थ और बुद्ध्यर्थ कहते हैं, क्या उसमें सौंदर्य निहित रहता है? ये भी एक पक्ष है। तो इन दो पक्षों को जानने और समझने के लिए पौराणिक दृष्टि से भी, तांत्रिक दृष्टि से भी, वैदिक दृष्टि से भी, अन्य सामाजिक पक्षों की दृष्टि से भी हम इन प्रश्नों को देखने और सोचने का प्रयास करेंगे। लेकिन ये जब बातें करते हैं तो निश्चित रूप से हमारे सामने उत्तर रामचरित का वो पहला श्लोक आ जाता है कि जहां पर भवभूति जो है, इदम कविभ्यः पूर्वेभ्यो नमो वाकम प्रशासमहे, कि सरस्वती का वाणी से सीधा सीधा संबंध है। तो अपने पूर्ववर्ती जितने भी हमारे ऋषि हुए हैं, कवि हुए हैं, उनको वाणी को प्रणाम करते हुए उसी वाणी से हम क्या चाहते हैं कि वाचम अमृतात्मनः कलाम विंदेम, कि उसी वाणी के जो रूप है वो हमें प्रोटेक्ट करे, उसी की हम उपासना करते हैं, वही हमारे जीवन में सिद्ध हो। लेकिन नीचे की ओर जब आप इस स्लाइड में देखेंगे तो दो श्लोक आपको दिखाई देते हैं जो इस सारे पक्ष को आपके सामने प्रस्तुत करते हैं।
एक और तो है जो कालिदास का पक्ष है, जो कुमार संभवम के श्लोक में हमें दिखाई देता है कि वागर्था विसंपृक्तो वागर्था विप्रतिपत्तये, कि वाणी और अर्थ का जो संपृक्तन है वो संपृक्तता क्या होती है, वो क्या किस तरह का जॉइंट है कि जहां वाक और अर्थ आपस में आके मिलते हैं, इसलिए भी हम समझें कि का अभिप्राय क्या है, वो वाणी का संपृक्तन क्या होता है, उसको कैसे समझें और कैसे उसका अभ्यास करें और कैसे वो व्यक्तित्व में निखर के आती है। और दूसरी तरफ हम देखते हैं नीचे की ओर अगर आप देखें तो उत्तर रामचरित का ही दूसरा श्लोक जो नितांत मुझे आज तक प्रभावित करता आया है, मेस्मराइज करता आया है, कि कितने साफ और स्पष्ट शब्दों में वो कहते हैं, लौकिका नाम ही साधुनाम अर्थम वाग अनुवर्तते, कि जो लौकिक लोग हैं उनकी तो वाणी अर्थों के पीछे पीछे भागती फिरती है और फिर भी अर्थ पकड़ में नहीं आता। Total media, total social sciences जितने भी हैं वो सभी के सभी क्या प्रयास कर रहे हैं कि किसी तरह से अर्थ को हम वाणी के माध्यम से कह दें, लेकिन वो पूरा नहीं पड़ता। और साथ ही दूसरी पंक्ति में वो कह देते हैं, ऋषिणाम पुनराद्यानाम वाचम अर्थोनुधावती, लेकिन जो पहले ऋषि थे जो वो कहते थे अर्थ उसका अनुसरण करता है। ये एक कमाल की बात है, कमाल की ऑब्जर्वेशन है जो हमारे आज के युग के द्वंद्वों को बड़े स्पष्ट रूप से प्रस्तुत करती है। इसी में के बीच में जो हमारा विशेष आज का प्रश्न है कि अस्ति कश्चित वाक विशेष है, जो कभी कालिदास को पूछा गया था, लेकिन वही आज हमारे समाज के सामने समस्या है कि क्या हमारी वाणी में कोई विशेषता है भी कि पूरे का पूरा अर्थ लेकर के चले, या हम अपनी अति बौद्धिकता और भावुकता की वजह से शब्दों का ऐसा प्रयोग कर देते हैं जिनके अर्थ ही आसपास नहीं होते। तो ऐसे में सारस्वत साधना के तीन पक्ष हमारे सामने उपस्थित होते हैं। एक तो जो हमें दिखाई देता है स्थूल रूप में सूक्त एवं स्तोत्रों में, दूसरा आपको कर्मकांड और पूजा विधान में सरस्वती के पूजा विधानों में दिखाई देता है, और तीसरा एक और पक्ष है जो हम विद्वानों का पक्ष कहते हैं, जो तपश्चर्या के माध्यम से हमें प्राप्त होता है कि उनके जीवन को जब हम देखते हैं और उनकी बातें, ज्ञानपूर्ण बातें सुनते हैं तो वो हमें दिखाई देता है। तो ये मैं एक ओपन आप लोगों के लिए ये प्रश्न जो है वो खुला छोड़ रहा हूं, जिसके ऊपर चर्चा हम बाद में करेंगे। लेकिन उससे पूर्व एक दो चीजें मैं आपको और साझी करना चाहता हूं कि इस सरस्वती का, इस वाणी का जो है जैन धर्म में भी आप देखिए कितना सौंदर्य और कितना बारीकी से आइकनोग्राफी अगर आप देखें तो कितनी खूबसूरत है। और हेमचंद्र सूरी का जो सारस्वती पाप भक्षणी विद्या नामक एक श्लोक भी मिलता है, बल्कि उसका बड़ा पाठ भी मुझे पता लगा कि किया जाता है।
मैं उसमें नहीं जा रहा, लेकिन संक्षेप में मैं एक और स्लाइड भी आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि बुद्धिज्म में भी सरस्वती का बड़ा महत्व है। आप देखिए कि यहाँ कितनी प्रकार की मैंने आप लोगों के साथ जो है वो सरस्वती के रूप प्रस्तुत किए हैं, जिनमें से एक विशेष जो नील सरस्वती है, ऊपर से नीचे की ओर अगर आप देखें तो वो बड़ी महत्वपूर्ण उनकी रहस्यमयी सरस्वती देवी है जिसकी वो उपासना करते हैं। और उसमें प्रज्ञा पारमिता के नाम से भी सरस्वती का एक रूप हमें देखने को मिलता है। और उनका जो बड़ा प्रसिद्ध मंत्र है तारा देवी जिसे वो कहते हैं, ओम तारे तु तुरित स्वाहा। तो ये सारे पक्ष हमारे सामने आने से एक भूमिका बनती है, जिसके बाद आगे की बात, आगे की जो परसेप्शन है वो हम देखेंगे। और उस परसेप्शन के लिए, उस विद्वत्तापूर्ण व्याख्यान के लिए हमने आमंत्रित किया है डॉक्टर रमाकांत आंगिरस जी को, जो पूर्व प्रोफेसर हैं कालिदास चेयर के, संस्कृत विभाग पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ में, और वर्तमान काल में अध्यक्ष हैं Darshan Yoga Sansthaan डलहौजी के। तो उनसे हमने विनम्र आग्रह किया है कि इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि जब हम वेबिनार करते हैं तो उसमें ये मतलब होता है कि हम श्रोता के रूप में कितना जानते हैं और वक्ता से हम क्या अपेक्षा करते हैं कि जितना हम जानते हैं उससे आगे का वो हमारे साथ ज्ञान जो है वो हमारे साथ साझा करें और हमारी दृष्टि को जितनी सीमा है उस सीमा से और आगे जो है उसको विस्तार की ओर ले चलें। तो इन सब बातों के साथ मैंने आप लोगों का जो भूमिका के रूप में मैंने आप लोगों के साथ बातें रखी हैं, मैं चाहूंगा कि आज के विद्वान वक्ता जो हैं उसके आगे हमारे साथ आज की बातचीत शुरू करें और हमें दिशा निर्देश दें कि वस्तुतः ये सारस्वत साधना क्या है। और साधना अपने आप में बड़ा व्यापक शब्द है, पहले तो उसे ही हम समझ लें कि वो साधना क्या है और फिर उसमें सारस्वत साधना से हमारा क्या अभिप्राय है और सौंदर्य का वो प्रारूप जिसके लिए आज तक हमारा आग्रह रहा है पूरी भारतीय मेधा का, वो क्या है, उस पर चर्चा करने के लिए मैं आमंत्रित कर रहा हूं डॉक्टर रमाकांत जी को। आप अपने को अनम्यूट कर लीजिए पहले, आप अनम्यूट करें पहले नीचे से। आपकी आवाज नहीं आ रही, अनम्यूट करें अपने को, अपने को अनम्यूट करें। एक मिनट, आपने अभी अपने को अनम्यूट करके फिर उसके बाद हाँ जी, अब क्लियर है।
हेलो।
हाँ जी, हाँ जी, आपकी आवाज क्लियर है।
ओम अमृतमेन गीतमे देवी तमे सरस्वती अप्रशस्ता इव स्मसि प्रशस्तिमम्बनस्ति। अब आवाज आ रही है मेरी?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, क्लियर है, लाउड एंड क्लियर है।
हेलो। समादरणीय सज्जनों एवं बंधुवर्ग जो आज के इस कार्यक्रम में उपस्थित हैं, उन सभी को नमन करते हुए अपनी कुछ बात थोड़ी सी मैं कहने का प्रयास करता हूँ। वसंतोत्सव है और उस वसंतोत्सव की बड़ी पृष्ठभूमि डॉक्टर आशुतोष ने प्रस्तुत कर दी है। इसके कुछ पक्षों को हम थोड़ा सा जागृत करने से पहले एक बात ध्यान में रखें कि भारतीय जो हमारी परंपरा रही है उसमें ये पर्व या उत्सव जो मनाने की स्थिति थी, ये ऐसे आकस्मिक नहीं है कि कोई कैसे भी हमने कर लिया और आज हम सेलिब्रेट ये कर लें या उसी दिन कैसे भी कर लें, उसका एक निश्चित पक्ष होता है। निश्चित पक्ष ये होता है कि कुछ एक विशिष्ट विद्याओं का जिस दिन आविष्कार हुआ है, उस आविष्कार को जिन कुछ मेधावी लोगों ने उस समय, ऋषि प्रज्ञा के लोगों ने उसका जिस दिन आविष्कार हुआ उस दिन उस आविष्कार के उपलक्ष्य में वो उसका सेलिब्रेट कर लेते थे, उसे मान्यता प्रदान कर देते थे कि लोग उस दिन आपस में ये चर्चा करें और आपस में बैठ कर के उसमें जो उपनिषदों के शांति पाठ है ना, जैसे सहना अवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति।
तो ये उसमें एक मूलतः प्रवृत्ति हमारी जो थी परंपरा की, वो आपसी एक संवाद की प्रवृत्ति रही है। ये ऐसे पर्वों के ऊपर एक्टिविटी भी होनी चाहिए, उसमें सेलिब्रेशन भी होनी चाहिए, भोजन का भी आनंद लेना चाहिए और उसमें खेल भी होने चाहिए और सब तरह के, क्योंकि उत्सव का मतलब है कि एक चेतना की उच्छलता है, आनंद की उच्छलता है। तो आनंद को इस दिन एक उच्छलित होने का ये दिन है। और ये दिन बसंत पंचमी, ये क्यों यही दिन रखा गया, तो उसका एक ही लगता है कि आज के दिन ये जो माघ मास की शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है, माघ मास की शुक्ल पक्ष की पंचमी को संभवतः बहुत ही प्राचीन काल में ये इस उत्सव का इस उत्सव को मनाने का कार्यक्रम आरंभ हो गया था। vasant शब्द को जब हम देखते हैं तो प्राचीन साहित्य में ये बराबर एक विशेष अर्थ के अंदर जिसकी हम आगे थोड़ा व्याख्या करेंगे, विशेष अर्थ के अंदर वैदिक साहित्य में प्रयोग हुआ और प्रयोग हुआ उसमें यज्ञ के संदर्भ में ही इसका प्रयोग हुआ है vasant शब्द का। उसमें हमारे जो कर्मकांड के लोग हैं, विद्वान लोग हैं जो ये पुरुष सूक्त का पाठ करते हैं, तो उन लोगों को पुरुष सूक्त का पाठ करते समय कभी कभी ध्यान रहता होगा, कभी नहीं भी रहता होगा, लेकिन उसमें बड़ा महत्वपूर्ण मंत्र है जिसके अंदर vasant का एक बड़े ही विशिष्ट रूप से vasant को एक ऋतु के रूप में स्मरण किया गया। वो उसमें मंत्र जो है वो है जो ऋग्वेद का पुरुष सूक्त है। ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में वो शायद छठा मंत्र है, और जो यजुर्वेद शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है उसके अंदर वो संभवतः 14वां मंत्र है। लेकिन महत्वपूर्ण है इस दृष्टि से आज के संदर्भ में कि यत् पुरुषम यदधु कतिधा कल्पयन यत् पुरुषेण हविषा देवा यज्ञमतन्वत।
कि यद पुरुषेण हविषा देवा यज्ञम अतन्वत, वो जो पुरुष था जिसको यज्ञ के रूप में जिसका उपयोग किया गया था, वो यज्ञ पुरुष स्वयं जिसने अपने में से इस संपूर्ण जो मल्टीप्लिसिटी है इसको आविर्भूत किया था, वो यद पुरुषेण हविषा देवा यज्ञम तन्वत, जो पहली सृष्टि हुई उस पुरुष के माध्यम से वो जो प्रथम सृष्टि विकसित हुई, तो उसने यज्ञ किया। तो कहा कि उस समय यज्ञ के लिए उनके पास सामग्री कहाँ से आई, यज्ञ कैसे हुआ वो? तो उसमें वो कहते हैं वसंतो स्यादि आसीदाज्यम ग्रीष्म इध्म शरद हवि। तो उसमें vasant को घृत की आहुति के रूप में vasant का प्रयोग किया गया है, और ग्रीष्म इध्म, और ग्रीष्म ऋतु को इध्म के रूप में लकड़ियों के समिधा के रूप में प्रयोग किया गया, और शरद हवि, और शरद ऋतु जो थी, शरद ऋतु को जिसमें ये आपको पता है नवरात्र और ये सब दीपावली आदि पर्व आते हैं, वो शरद ऋतु जो है उसको हवि के रूप में प्रयोग किया गया। तो वसंतो स्यासीदाज्यम ग्रीष्म इध्म शरद हवि, vasant उसमें आज्य के रूप में प्रयोग किया गया, और ग्रीष्म जो था इध्म के रूप में, और शरद ऋतु जो है उसको हवि जो चरु बनाया जाता है उस चरु के रूप में उसका प्रयोग किया गया। अब ये बात समझने के लिए ये जो सारस्वत साधना है, सारस्वत साधना का माने ये है कि जो सामान्य जन होते हैं, जब उनका जिसका ये कुछ इसे आशुतोष ने किया है, कवि नाम पुनराध्यानाम और लौकिका नाम भी साधु नाम अर्थम भागनुवर्तते श्लोक के माध्यम से, उसमें एक और प्रकार से भी संस्कृत के लोग कहते हैं कि ये जो तेल का बिंदु है वो अगर रेत में पड़ जाए तो वो सिकुड़ के बिल्कुल सिकुड़ जाता है, लेकिन वही तेल बिंदु जो है अगर पानी में पड़ जाते हैं तो वो फैल जाता है। इसलिए जो सहृदय लोग हैं, जो काव्यात्मक प्रतिभा को पहचानने वाले लोग हैं, वो प्रतिभा को पहचानने वाले लोगों के लिए इन शब्दों के अर्थों का समझना आसान होता है, दूसरों के लिए थोड़ा क्लिष्ट हो जाता है। परंपरागत जो हमारी रही वो एक समय तक, बहुत देर तक, इवन मैं समझता हूँ कि आधी शताब्दी पूर्व तक भी हमारी सेंसिबिलिटी, जो हमारा बोध है, वो बोध जो है वो बड़ा पोइटिक बोध रहा है, बड़ा काव्यात्मक बोध रहा है। अगर ये कहा जाए कि भारत में प्रायः जो लोग जन्म से ही उनमें एक कवित्व का बोध, एक साधारण नहीं भी वो कविता करते हों ना भी करते हों, लेकिन उनकी सेंसिबिलिटी जो थी वो पोइटिक सेंसिबिलिटी, काव्यात्मक प्रतिभा, काव्यात्मकता का उसमें उन्मेष था। इसलिए अगर आप अपने सारे उत्सवों में, पर्वों में या कहीं अन्यत्र देखें तो आपको मिलेगा कि ये हरिद्रा है तो हल्दी जो है, हल्दी में भी एक देवत्व है उसमें। ईशावास्यमिदं सर्वम, सर्वम इदम ईशावास्यम, जहाँ पर जो कुछ भी है, एक तिनका, एक ग्रास का, एक तृण तरु गुल्म, जो कुछ भी है उस सब का एक अधिष्ठाता है, उसके पीछे कोई अधिष्ठाता है। ये उस समस्त प्रकृति को, अब ये बात बिना सारस्वत साधना के समझ में नहीं आती है। ये स्थूल दृष्टि से अगर देखें, अगर बिना साधना के देखें तो वो सिर्फ एक आपको अपना एक जो मुख्य अर्थ है, स्थूल अर्थ है, वो दे करके अपना काम चला जाते। जैसे रोटी के माने हम रोटी ले लेते हैं, that's all. लेकिन इस रोटी शब्द का प्रयोग काव्यात्मक दृष्टि से अगर कोई करता है तो वो एक कवित्व जो है वो उसमें हमारी संवेदना को हिलाता है। संवेदना को हिलाने का मतलब है कि हमें ऐसा महसूस होता है कि हम जिंदा हैं अभी। जब हम डल हो जाते हैं, जब नहीं इस संवेदना को, जब काव्य संवेदना हमारी मरती है, तो हम एक प्रकार से डेड हो जाते हैं, एक मृतक की तरह हो जाते हैं। इसलिए यहाँ पर मूलतः वेद के अंदर जब प्रयोग किया तो उसके अंदर ये कहा तम धीरासः कवयो उन्नवन्ति, वो जो तत्व है उसको धीरासः कवयः। अब ये कवि कैसे कवि थे? ये कवि, इनको आप पोइट्री नहीं कह सकते हैं, इनको आप
सर की आवाज नहीं आ रही है,
नहीं आ रही आवाज अभी?
आपकी भी नहीं आ रही है।
नहीं नहीं, क्लियर है। नहीं नहीं, मेरी नहीं आ रही होगी मैम।
तो करो।
हेलो,
मैडम वीना जी, नहीं आ रही आवाज मेरी?
अब आ गई, अब आ गई।
अच्छा ठीक है, हाँ जी।
तो तम धीरासः कवयः उन्नमन्ति, कि वो तत्व जो है उसको कवि शब्द का प्रयोग किन के लिए किया? धीरासः कवयः। वो जो धीरासः कवयः है, ये धीर पद का प्रयोग बार बार आता है। ये धी जो है धारणावती बुद्धि है। फिर हम प्रत्येक वस्तु को जो हमारे उसमें सामने आती है, हम उसको स्थूल बना देना चाहते हैं। आम प्रवृत्ति जो है, व्यावहारिकता की प्रवृत्ति क्या होती है कि व्यावहारिकता में हमारा स्थूल से ही क्योंकि काम चलता है, इसलिए हम जो तरल है, जो सरल है, उस तरल और सरल को हम स्थूल बना करके व्यवहार में आते हैं। तो व्यवहार जैसे जैसे हमारे पर हावी होता जाता है, तो वैसे वैसे हमारी जो काव्य दृष्टि होती है, कवि दृष्टि होती है, हम सभी कवि होते हैं, जब हृदय के स्तर पर चले जाते हैं तो सभी कवि होते हैं, ऑल are poets. लेकिन जब वो हम व्यवहार की दृष्टि में ज़्यादा उसमें आते हैं तो हम स्थूल होते चले जाते हैं, तो हमारा कवि जो है वो हमारी व्यावहारिकता से आवृत हो जाता है। तो उसको अनावृत करने के लिए सारस्वत साधना की अपेक्षा रहती है। सारस्वत साधना का मतलब यह है कि व्यावहारिक साधना में हम शब्द की साधना जो है, ये जो शब्द जिसका उद्भव कहाँ से हुआ, उस नाद से हुआ, नादा अनुसंधान से हुआ। नादा अनुसंधान, नाद जो था वो साम के रूप में हमें प्रभावित कर रहा था। जो लोग म्यूजिक के साथ जुड़ते हैं, संगीत जिनका छंद बन जाता है, जो छंद को समझने लगते हैं, जिनके जीवन में छंद आ जाता है, उनके जीवन में ये स्पंद जो है वो भी बराबर बना रहता है। इसलिए वो लोग टूटते नहीं हैं, वो शहर में टूटते नहीं, व्यावहारिकता के स्तर पर वो व्यावहारिकता के छद्म को छोड़ करके अपने उस छंद में चले जाते हैं। इसलिए वैदिक ऋषियों ने कहा कि देवताओं के ऊपर जब असुरों का प्रहार हुआ तो उस असुरों के प्रहार में देवता जो थे वो छंदों में अनुप्रविष्ट हो गए। छंदांसी छादनाद, कि वो छंदों के अंदर अनुप्रविष्ट हो गए। अब ये पोइट्री का एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस करने की ये बात है। नहीं तो लगेगा कि छंदों में असुरों से हार करके देवता कौन से छंद क्या थी जहाँ पर वो छिप गए, कोई क्या था, वो गुफाएं थी, क्या था क्या नहीं था, इस तरफ को चला जाएगा मन। लेकिन वो कहते हैं नहीं, ये जो काव्यात्मक बोध है आपका, यत् सारस्वत वैभवम, एक संस्कृत का कवि इस विषय में बड़ा उसे मार्मिक ऑब्जर्वेशन देते हैं अपने, यत् सारस्वत वैभवम गुरु कृपा पीयूष, ये सारस्वत वैभव, सरस्वती का जो वैभव है, गुरु कृपा पीयूष पासोल्लत, गुरु कृपा के अमृत से जो प्राप्त होने वाला है, ये तल्लभ्यम कवि नहीं, ये इसको पोइट को पोइट ही पढ़े तो उसमें आनंद आएगा, वही उसी को सफल बना सकेगा। उस कवि की, एक कवि की वाणी को दूसरा कवि ही ठीक से समझ पाता है। उसके लिए वो सहृदय शब्द का हमने प्रयोग कर दिया उसे कवि से थोड़ा, लेकिन सहृदय भी कवि ही होता है। तल्लभ्यम कवि नहीं नैव हठत पाठ प्रतिष्ठाजुषाम, वो कवि हृदय के द्वारा ही वो अर्थ जो है वो गम्य होता है। केवल पाठ प्रतिष्ठाजुषाम, केवल शब्दों को रिपीट करते थे, पुनरावृत्ति करते रहने वाले लोगों को वो नहीं समझ में आता है। कासारे दिवसम वसन्न विपया पूरम परम पंकिलम और एक सरोवर के अंदर कहता कासारे दिवसम बसन्न विपया पूरम परम पंकिलम कुर्वाण कमलाकरस्य लभते किं सौरभम शैरिभ। शैरिभ होता है भैंसा। कमलों से भरे हुए तालाब के अंदर कहते हैं एक भैंसे को आप घुसेड़ दीजिए और वो सारा दिन उसमें, लेकिन उसे कमलों की खुशबू का कभी पता नहीं होता कि क्या होते हैं कब। तो हमारी व्यावहारिकता हमें कहीं वो शरीफ तो नहीं बना देती है कि हम वो जो जिसे सारस्वत साधना के अंदर कभी लोगों ने कभी रस कहा, कभी अलंकार कहा, कभी औचित्य कहा, कभी ध्वनि कहा, कभी वक्रोक्ति कहा, कभी वो सारा का सारा जो सौंदर्य है वो उसमें हमारी व्यावहारिकता कहीं उसे खा तो नहीं रही है, या व्यावहारिकता के अंदर वो व्यंजित अभिव्यक्त होने लगी है। अगर तो व्यावहारिकता के अंदर हमारा वो रस जो है वो तत्व साथ में उसको पुष्ट करता रहता है, तो हमारी व्यावहारिकता में भी एक जिसे कहना चाहिए कि बहुत ही एक ऐसी मानवता की रचना हो जाती है कि जिस मानवता की रचना को लोग जिसकी प्रतीक्षा करता है मनुष्य समाज। इसलिए ये जो एक उत्सव था जिसे हमने वसंतोत्सव नाम रखा है, उत्सव शब्द भी अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण है कि उत्सव क्या है, पर्व क्या है और उत्सव क्या है, ये भी अंतर रखा है उसमें आचार्य लोगों ने। तो उसमें एक ऊपर की ओर चेतना के ऊर्ध्व गमन की ओर उसको ले जाने का प्रयास रहता है। उसके अंदर ऊपर की ओर जो सब है, सब जो है जिसके अंदर एक रस है, सब जो है वो उसमें एक प्रकार का स्रोत, वो जो उसका चूना है उसके अंदर एक रसीलापन आना है, उसके अंदर रसमय होना जो है वो सब शब्द का अर्थ है। तो रस एक हमारे मनोरंजन होते हैं जो हमें अधोगामी बना देते हैं, वो हमारी चेतना को ऊपर की ओर नहीं ले जाते हैं। लेकिन उत्सव का जो रस है वो हमारी चेतना को ऊर्ध्वगामी बनाने के लिए उसका उपयोग होता है। इसलिए ये ध्यान रखना होगा कि जब ये ऋषि ने कहा वसंतोस्यासीदाज्यम, वो जो प्रथम यज्ञ हुआ सृष्टि यज्ञ, जब अभी तक बाकी कुछ लोगों के पास नहीं था और देवताओं ने वो यज्ञ किया, तो देवताओं के पास अभी शायद ये अनाज वगैरह और रहे होंगे नहीं होंगे उस समय, लेकिन vasant को उन्होंने घी के रूप में प्रयोग किया। अब ये घृत जो है, ये अगर पोइटिकली आप देखेंगे तो घृत जो है वो ये आपको मात्र घृत नहीं दिखाई देगा कि वो सिर्फ एक वो घी है जो डब्बों में बिक रहा है।
वो आज्यम जो है, वो आज्य क्या है कि कितनी तपश्चर्या के बाद वो घृत जो बनता है वो विकृत नहीं होता है। फिर जो हम लोगों को ध्यान है कि वो घृत जो बनता था वो उसमें कई बार 2-2 साल 3-3 साल खराब नहीं होता था उसमें, क्योंकि उसको इतना, उसने इतना अग्नि झेली हुई होती थी। दूध को उफान दिया गया है, फिर उसको जमाया गया है, फिर उसको मक्खन को, फिर उसमें इतना ताप झेला है घृत ने कि सूर्य के लिए जो शब्द प्रयोग किया जाता था घृणी, घृणी सूर्य आदि, सूर्य के लिए घृणी शब्द का प्रयोग किया जाता है। वो घृणी उसी से घृत बन रहा है। तो वो घृणी का घृत से कई संबंध रहा है। तो वो घृत जो था वो ऐसी एक पुष्टिकर चेतना थी जो एक तपस्या से निर्मित होती है, साधना से जो निर्मित होती है। तो घृत केवल मात्र, इसलिए घृत का बहुत मूल्य, घृत जो है वो निरादर की वस्तु नहीं थी। ऑयल्स की तरह घृत का निरादर नहीं हो सकता था। घृत का एक किचन के अंदर एक बड़ा ही महात्म्य उसका रहा। तो वसंतोस्यासीद आज्यम, उस यज्ञ में जो आहुति देते हैं लोग, बाकी के लोग चरु की आहुति देते हैं, लेकिन जो मुख्य यजमान है वो घी की ही आहुति दे रहा है। इसलिए घी की आहुति जो है वही महत्वपूर्ण मानी जाती है उसके अंदर। तो वो जो प्रथम यज्ञ सृष्टि का यज्ञ हुआ, उस क्रिएशन का, क्रिएटिविटी का जो यज्ञ हुआ, उस यज्ञ के अंदर ये vasant ऋतु को घृत के समान कहने के पीछे आलंकारिकता भी है कवियों की, वो अलंकार भी है, मेटाफोरिकल भी है उसके अंदर, लेकिन उसके पीछे जो एक तरलता है, वो जो उसके पीछे व्यंजना है, उसको हमें इन शब्दों में देखना पड़ता है। अब vasant के लिए एक शब्द प्रयोग परवर्ती हमारे जो संस्कृत के कवि हैं वो मधु शब्द का प्रयोग भी करते हैं। मधुना मत्तक कोकिला के अंदर विश्वनाथ ने प्रयोग किया कि मधुना मत्तक कोकिला में मधु शब्द का अर्थ निरा शहद मीठा नहीं होगा, क्योंकि कोयल कोई शहद पी करके नहीं पूछता है। ये वसंतोत्सव जब आता है तो इसमें कोयल का कूजन होता है, कोयल का म्यूजिक चलता है। कोयल ने उल्लसित कंठ से अभिवादन गाया, नव vasant है आया। ये सुमित्रानंदन पंत की कविता है। कोयल ने उल्लसित कंठ से अभिवादन गाया और उसने उसका अभिवादन किए। ऋतुराज आ रहे हैं, vasant ऋतु। हमारा ये एक उत्सव कैसा उत्सव है? ये उदयोत्सव है, इसलिए vasant का महत्व बन जाता है। ये हमारा उदयोत्सव है। हमारा वर्ष भी अभी से शुरू, vasant से शुरू होगा, और इस vasant के अंदर वो समस्त जो कुछ भी सोया हुआ है, सुप्त है, शीत के अंदर जो बिल्कुल दबा पड़ा है, वो सारे का सारा अंकुरित होने लगता है।
वो अंकुरित समष्टि के स्तर पर भी अंकुरित हो रहा है और व्यष्टि के स्तर पर भी मनुष्य के चित्त के अंदर भी एक नई चेतना का अभ्युदय होने लगता है, क्योंकि बाहर की प्रकृति समष्टि का ही अंग है, मनुष्य व्यष्टि भी मनुष्य का समष्टि का ही अंग है। इसलिए प्रकृति जब अपना उन्मेष करती है तो मनुष्य की चेतना का भी उन्मेष होने लगता है। सारी प्रकृति निर्मल होकर के उस सर्दी के शीत के प्रकोप से मुक्त होकर के अपने उसमें निखार में आना शुरू होती है। वो एक वो जो एक जिसे कहते हैं कि एक बहुत ही कठोर किस्म की जो एकतानता होती है कि स्नो स्नो चारों तरफ बर्फ ही बर्फ पड़ी हुई है, सब लोग ठंड में जकड़े पड़े हैं, चुकड़े पड़े हैं, ऐसा नहीं उसके अंदर। तो उसमें ये तीन ऋतुओं का जिक्र जो आया उसका अपना अपना एक महत्व है। उनको रस दिए गए। वो कहा कि ये मधुर रस आत्मने vasant ऋतवे नमः। vasant ऋतु जो है इसको मधुर रस, छह रसों में से ये मधुर आम्ल तिक्त कटु कषाय लवण रसा षड, ये छह जो हैं षड ऋतुः, ये छह ऋतुएं हैं। रसों के साथ ऋतुओं का संबंध जोड़ा गया। तो मधुर रस आत्मने, मधु जो है उसका वेद के अंदर जब प्रयोग होता है तो वो उसमें आप देखिए कि मधु शब्द जो vasant के लिए प्रयोग होता है, जो मिठास के लिए, मधुर रस के लिए भी प्रयोग होता है, और उदयोत्सव के रूप में जिसका प्रयोग होता है कि इस समय सृष्टि, एक नई सृष्टि का उदय होने जा रहा है, तो वहाँ मधुवातारितायते। अब ये बिना कवि हृदय के इस मंत्र का आप आनंद नहीं ले सकेंगे। इसे स्थूल अर्थ वाच्यार्थ बना देंगे तो कुछ बात नहीं बनेगी कि रितायते, वो जो रित, जो उस रित कहाँ चल रहा है, कॉस्मिक एक लॉ है, एक नियम है जिसको उसमें ऋषियों ने देखा रित के रूप में। वो रित के रूप में कि सारी सृष्टि के मूल में जो व्याप्त है, जो गतिशील है, सारी सृष्टि को जो गति दे रहा है, उस ऋतायत, उस रित का आचरण करने वाले व्यक्तियों के समाज के जीवन के अंदर बाता जो वायु में हवाएं हैं वो मधु का संचार करती है, उसमें मधु उतर आता है, जीवन के अंदर जीने का रस आने लगता है। तो वसंतोत्सव जो है मधुवाता ऋतायते, ऋत का आचरण करने वाले के लिए हवाएं जो है, हवाओं में भी मधु बहने लगता है। बाद के कवियों ने कहा मलयाचल आ रहा है, मलय वायु आ रही है। vasant का मित्र कौन है? मलयाचल है। और vasant को उसमें काम का सखा माना गया है। वो जो एक इच्छाओं का उदय है, इच्छा का जो जीवन का उदय है, उसके अंदर vasant का ऋतु का बड़ा एक महत्वपूर्ण सखा के रूप में ये मदनोत्सव, मदन का मित्र के रूप में, और मलयाचल को भी उसके साथ रिलेट करके, तो ये ऋतु को जो हमारा एक आनंद लेने का भी अपना अपना एक तरीका रहता है। जैसे पश्चिम में वहाँ पर लोग जो है वो जिस ढंग से सेलिब्रेट करते हैं कि स्नोफॉल हो गई है तो निकलते हैं, तो उसको एंजॉय करने के लिए निकलते हैं। हमारे यहाँ पर उसमें vasant ऋतु के ऊपर ही सारा सेलिब्रेशन जो था, क्योंकि इसमें जो स्वाभाविक प्राकृतिक जो निखार है, वो निखार जो आता है वो जो अंकुरित हो रहा जीवन है और उसके अंदर जो प्रकृति का योगदान है, प्रकृति में जो एक निर्मलता, एक स्वच्छता का वातावरण और उस वातावरण के बीच में जो डाइवर्सिटी उत्पन्न हो रही है, कहीं एक तरह का फूल, कहीं दूसरी तरह के फूल, कहीं फल, कहीं मंजरी, उसमें तो पंचमी का संबंध, vasant ऋतु हो गई, vasant ऋतु में शुक्ल पक्ष का पंचमी का संबंध, पंचेशु वाणः, पांच जो फूल थे जिनका मुख्य रूप से हम लोग हमारी संस्कृति को जो फूल भी रिप्रेजेंट करते हैं। आप देखेंगे कि प्रत्येक देवता, उस देवता के हाथ में कभी ना कभी प्रतीक के रूप में फूल होता है। तो उस फूल का महत्व समझने के लिए आपके लिए पास एक काव्यात्मक प्रतिभा होना बड़ा ज़रूरी है। अदरवाइज आप उन चित्रों को, उन मूर्तियों को देखते रहेंगे कि हाथ में उसमें लेकिन कालिदास जब प्रयोग करते हैं कि पार्वती अपने पिता के पास बैठी थी तो उनके जब उसमें बात चली तो लीला कमल पत्राणी गणया वास पार्वती, तो कमल जो है उनके हाथ में कमल था, तो वो कमल के उसको कमल के ऊपर वो उनका हाथ चलने लगा। तो ये कमल जो है, ये फूल जिनको पांच पुष्पों के रूप में हमने प्रधानता दी, अरविंदम अशोकम च आम्रम च नवमल्लिका और नीलोत्पलम पंचैते पंचबाणस्य सहायका। कहा गया कि ये कामदेव जो पंचेशु है, ये पांच बाणों वाला काम जो है, ये उसके पांच फूल जो है, फूलों के पुष्प बाण है। तो पुष्प बाण मन इक्षु धनु, ये मनुष्य का जो मन है यही इक्षु धनु है। ये इक्षु धनु का अर्थ क्या है? वो गन्ना, जिस गन्ने जो रस से भरा हुआ, मीठे रस से भरा हुआ जो गन्ना है, वो भगवती देवी के हाथ में जो धनुष पकड़ाया जाता है उसमें मन इक्षु धनु, हमारा जो मन है वो इक्षु धनु की तरह प्रयोग होता है। और हमारी जो पांच इंद्रियां हैं, ये पंच विषय जो है, पांच इंद्रियां जो हैं, ये पांच पुष्प, ये पंच पुष्प बाणा, और मन जो है इन इंद्रियों के माध्यम से अपनी काव्यात्मकता का सर्जन करता है। इसलिए ये एक हमारे उत्सव जो थे, ये एक जिनको हम सेलिब्रेट करते हैं, उनको, उनके महात्म को समझने के लिए हमारी एक दृष्टि रही है कि हमारे यहाँ का जो साइंटिस्ट वैज्ञानिक भी रहा है, हमारे यहाँ का अगर वैद्य है तो वैद्य को भी हम कवि वाचस्पति करके ही कहते हैं। कवि होना बहुत लाजमी है। उससे उसका परिणाम क्या होता है कि हमारे लिए ये एक जो जितना भी बाह्य जगत है हमारा, आभ्यंतर जगत और बाह्य जगत, इन दोनों के बीच में एक सामरस्य बनाने के लिए, बाह्य जगत में और आभ्यंतर जगत के लिए, ये बिना इसके ये संसार की अब कोई सौंदर्य का आस्वादन नहीं हो सकता है। अगर दृश्य जो है, दृश्य अगर आवृत है, दृष्टा देखना भी चाहता है लेकिन दृश्य जो है वो आवृत है, तो दृष्टा की दृष्टि कुछ नहीं कर पाएगा। और अगर दृश्य अनावृत है, दृश्य जो है वो बिल्कुल खुला है लेकिन दृष्टा का मन कहीं और है, तो भी उसमें कोई उसमें आस्वादन नहीं बनेगा, उसमें नहीं बनेगा। तो vasant में वो कहते हैं कि प्रकृति जो है, दृष्टा का मन, जो दृष्टा है, जो देखने वाला है, सीयर है, सीयर का मन जो है वो भी अनावृत, वो भी उमगता है, उसमें भी एक नई ऊर्जा का संचार होता है। और जो दृश्य है वो भी अपने आप में अनावृत, प्रकृति जो है वो भी अपने आप को अनावृत करने लगती है। तो दृष्टा और दृश्य यानी बाहर का जगत और भीतर का जगत, दोनों में एक सामरस्य का ये एक मिलन का संधि स्थल ये vasant ऋतु है। इसलिए इस vasant ऋतु के अंदर हम लोग अपने वर्षारंभ वगैरह का भी हमने इसको स्वीकृत किया और इसको जीवन में शौर्य का, प्रेम का और सभी तरह की उन प्रक्रियाओं का इस उत्सव के रूप में इसे स्वीकार किया है। और दूसरा ये कि सारस्वत साधना हमने इसलिए इसके साथ जोड़ी है कि ये सारी बातें जो हैं बिना सारस्वत साधना के, बिना उस सरस्वती के, और ये सरस्वती क्योंकि पंजाब में तो थोड़ा सा परिवर्तन हो गया, ये जो चर्चा इतिहास के अंदर कुछ ऐसी ऐतिहासिक घटनाओं के कारण पंजाब में सेलिब्रेशन में लोग, हमने देखा है अपने बचपन में कि हम लोग सेलिब्रेट करते थे तो उसमें vasant के दिन पीले कपड़े को जरूर रंगते थे लोग, नहीं है तो कम से कम एक वस्त्र पीला तो जरूर ही लोग पहनते थे, और उसमें पीले रंग का उसमें हलवा चावल ये सब बनते थे पीले रंग के। लोगों को उस समय की ये एक स्वादिष्ट व्यंजन बनते थे, सब होता था। लेकिन सरस्वती पूजन की अपेक्षा दो चीज़ें का ज़्यादा इधर प्रचलन हुआ, शायद ऐतिहासिक अपेक्षाएं थी कि एक ये था कि क्लासिकल म्यूजिक की बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसेस होती थी, उसमें से भारतीय संपूर्ण भारत के अच्छे अच्छे जो संगीतकार थे, शास्त्रीय गायक लोग आते थे। और दूसरा ये कि इसमें मल्ल विद्या के साथ भी इसका कुश्तियाँ भी खूब होती थी। तो ये दो विद्याएं इस वसंतोत्सव के पक्ष में पंजाब में तो सेलिब्रेट होती थी, लेकिन बंगाल में अन्य क्षेत्रों के अंदर ये सरस्वती उपासना के रूप में इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। क्योंकि जो हमारी संस्कृति है, संस्कृति का जो स्वरूप है हमारे समूह, वो एक प्रकार से हमारी भाषा के साथ, हमारी सारस्वत, हमारी वाणी के साथ हमारा जो वाक तत्व है, उस वाक तत्व ने सरस्वती शब्द को जब ग्रहण किया तो सरस्वती का अर्थ क्या था कि सरह सरो नीरम, सर के माने है जल। अब जल तत्व है, जरा ध्यान दीजिएगा इसके ऊपर। सरो नीरम तद्वत और तद्वती, और उसमें ये सर जो है वो जलवाची है, या सरस जो है सरस समझे, तो उससे मतु प्रत्यय से ये बना देते हैं संस्कृत व्याकरण के अंदर। तो सरस शब्द का अर्थ एक तो जल है, सरस्वती नदी भी है, लेकिन नदी भी है और फिर ये सरस्वती जो है नदी के साथ साथ ये वाणी रूपा भी है, वाग रूपा है। तो क्या नदी में और वाक में कोई संबंध है आपस में? तो इसके लिए हमें अपनी फिर वही काव्यात्मकता को जागृत करना पड़ता है कि नदी भी नाद करते हुए जैसे चलती है, वो नादानुसंधान नमोस्तुभ्यं त्वां साधनम तत्त्वपदस्य जाने तव प्रसादात् पवनेन साकं विलीयते विष्णुपदे मनो में। वो नाद ही वर्ण बना, वर्ण ही पद बना, पद ही वाक्य बना और वाक्य ही और गायन एक सारा नाद जो है वो साम जो है, वेदानाम साम वेदोस्मि, भगवान कृष्ण ने कहा मैं वेदों में साम वेद मुझे, और ऋग्वेद नहीं कहा, साम अपने को साम कहा। तो ये साम जो है, साम का सरस्वती से जो संबंध था, हमने उस नदी के नाद को, जो सारस्वत शिल्प को, जो शिल्प के रूप में सरस्वती का स्वरूप खड़ा किया, उसमें हमने वीणा पुस्तक धारिणी भयदाम जाड्यांधकारापा, जड़ता के अंधकार को नष्ट करने वाली वो कौन है? वीणा पुस्तक धारिणी। वीणा जो है उसको धारण करने वाली है। अब यहाँ भी मुझे लगता है कि एक सूक्ष्मता रखी उन्होंने, कोई और इंस्ट्रूमेंट न दे करके वीणा को ही सरस्वती को प्रदान किया, क्योंकि वीणा में जो तार हैं, वो तारों का जो स्पंदन है, तंत्री वाद्य जो है वो तंत्री का जो स्पंदन है, तंत्री का जो छंद है, जो स्पंदन है, जिसकी उसका अनुनादन होता है, उसमें छेड़ने के बाद भी बड़ी देर तक उसका गुंजन रहता है उसके अंदर। और वीणा तो सरस्वती के साथ जो शिल्प प्रतिमा में स्वरूप उभरा, वो साक्षात हम देखते हैं कि वीणा जरूर होती है उसके अंदर। वीणा वादिनी वरदे, निराला ने कविता लिखी। आधुनिक युग में उसी परंपरा का निर्वाह होते हुए वीणा वादिनी वरदे, काट अंध उर के बंधन सब, बहा जननी ज्योतिर्मय निर्झर, कलुष भेद तम हर प्रकाश, जगमग जग कर दे। ये वीणा वादिनी, निराला को वीणा वादिनी सोचती है। सुमित्रानंदन पंत जो है हिंदी का कवि, उसको उसमें कोयल ने अभी उल्लसित कंठ से अभिवादन गाया, उसको भी ध्यान आता है कोयल के म्यूजिक का कि पंचम में गाती है तो कोयल का पंचम स्वर क्या है। तो ये हम लोगों का जो काव्यात्मकता हमारी, जिसमें संगीतात्मकता, नादात्मकता, चित्रात्मकता, all kinds of our arts, sciences, everything, वो हमारा केंद्र जो था, वो हमारे इस वर्षारंभ से उसमें लोग जो थे सेलिब्रेट करते थे। कैसे सेलिब्रेट करते थे? वो काव्यात्मक जो चेतना थी, क्योंकि आस्वादन के लिए एक विशेष किस्म का बोध चाहिए। अगर आपका विशेष किस्म का, जिसे आस्वादयिता जो है, आस्वादयिता का अगर बोध, आस्वादन उसका संस्कार ना हुआ हो, तो आस्वादयिता जो है वो उसको अप्रिशिएट ही नहीं कर पाएगा कभी। ये जो भास ने कहा ना नाटक के अंदर, कि ये जो बड़ा मुश्किल होता है कि गुणानाम वा विशालानाम सत्काराणाम च नित्यशः कर्तार सुलभालोके, ये बहुत सारे लोग बनाने वाले तो मिल जाएंगे आपको, लेकिन अप्रिशिएट करने वाले भी हैं।
उसका जो मूल्यांकन करते हैं, विज्ञातारस दुर्लभा, जो विज्ञाता लोग हैं वो बड़े दुर्लभ होते हैं। इसलिए इसको जब हम देखते हैं कि एक पूरी की पूरी परंपरा ऋग्वेद में जो वसंतोस्यासीदाज्यम, vasant को उन्होंने अब घृत के रूप में उसका प्रयोग किया था, कहीं मधु के रूप में उसका प्रयोग किया कि मधुक्षरंति सिंधवः माध्वीर्न संतोषधि, हमारी औषधियों के अंदर मधु का संचार हो, माध्वी न संतोषधि, मधुमान्नो वनस्पति मधुमांग अस्तु सूर्यः माध्वीर गावो भवन्तु न, हमारी गौएं जो हैं वो भी मधु का संचार करें, उनमें भी मधु का संचार हो और वो लोक में भी मधु का संचार करें। तो इस संचार को देखने के लिए हम समझते हैं कि हमारी जो काव्यात्मक प्रतिभा है, ये काव्यात्मक प्रतिभा केवल मात्र कवियों तक ही सीमित नहीं थी, ये श्रोताओं और दर्शकों में भी जो कभी प्रतिभा थी, नहीं तो वो अप्रिशिएट नहीं करते। इसलिए हमारे जितने नाम होंगे आप देखेंगे, उन नामावलियों में भी वो काव्यात्मकता कहीं ना कहीं आप देखें लोक भाषाओं के अंदर भी वो छिपी हुई जो नामात्मकता है। तो ये यहाँ ऋषि लोग जो थे उन्होंने जो सारस्वत साधना की, वो जो सरस्वती की उपासना उन्होंने की, शब्द के अंदर उसकी वांग मूर्ति, तेनेयम वांगमयी मूर्ति प्रत्यक्षा वर्तते हरे, ये वांगमयी मूर्ति, तो वांगमयी मूर्ति और शिल्प के अंदर वो सरस्वती का जो हमारे सामने जो श्लोक उत्कीर्ण किए गए रखे गए हैं, उसके अंदर या कुंडेंदु तुषारहार धवला या शुभ्र वस्त्रावृता। अब शुभ्र वस्त्रावृता एक साथ ही वो पराविद्या है, एक साथ ही वो अपराविद्या है। लोक का व्यवहार चलाने के लिए वही अपराविद्या बनती है और वही चिति शक्ति जो है वही उसमें शुक्ला रूप के अंदर। अब एक इसमें महत्वपूर्ण बात रह जाती है कि सरोवा नीरम, ये जो जल तत्व है, पृथ्वी तत्व है, पृथ्वी को, जल को हम लोग सिर्फ पृथ्वी नहीं समझा हमने। अगर आप अथर्ववेद का पृथ्वी सूक्त पाठ करें तो पृथ्वी सूक्त के अंदर आपके 55 के लगभग मंत्र हैं, वहाँ 55 और 56 के लगभग मंत्र हैं। उन सभी मंत्रों के अंदर पृथ्वी की जिस प्रकार से वंदना की गई है, पृथ्वी को कैसे माना गया, यानी दृष्टि को आप देखिए, दृष्टि में सृष्टि है। अगर दृष्टि को आप देखेंगे तो उसमें वो सत्यम बृहत, बृहत सत्य जो है, ऋतम उग्रम यज्ञ, तपः वो उसमें धारयन्ति। सानो भूतस्य भव्यस्य पत्नी गुरुलोकम पृथ्वी न कृणोतु। ये पृथ्वी जिसको सत्य ने, रित ने धारण कर रखा है, जिसे यज्ञ ने धारण कर रखा है, ऐसी ये पृथ्वी माता जो है वो हमारे भूत और भव्य की जो रक्षिका है। सनो भूतस्य भव्यस्य पत्नी गुरुं पृथ्वी न कृणोतु। वो पृथ्वी, तो ये पृथ्वी केवल मात्र वो मिट्टी का ढेला नहीं है हमारे सामने। ये पृथ्वी हमारे लिए, इसको जब ऋषि कहने लगता है कि मैं माता भूमि है, ये पुत्रो हम पृथिव्या, तो वो कोई आर्टिफिशियली ऐसे नहीं कह रहा है कि औपचारिकता पूरी करने के लिए कह रहा है, ये उसका अनुभव है। ऐसे ही जलों के लिए जब आया तो जलों में भी आप देखो, आपो वायुदम सर्वम विश्वा भूतानि आपः, ये सब पानी ही पानी। मुझे ये आपः का मतलब वहां पर आप कहेंगे कि तो सुनामी आ जाएगी इस तरह से, आपो वायुदम सर्वम विश्वा भूतान्यापः प्राणा व आपः, ये हमारे जो प्राण हैं ये भी आपः, ये भी आपः रूपी हैं। ये जल जो है ये विश्वा भूतान्यापः, विश्व में जितने प्राणी हैं सब जल रूपी हैं। ये स्थूल अर्थ जो है ऐसे ही चलेगा उसमें। विश्वानी प्राणा व आपः पशव आपो अन्नम आपः, अन्न भी जल रूपी है। कितना खेत के अंदर पानी सींचा जा रहा है सब, लेकिन वो आपा जो है वही प्लांट्स के रूप में जागृत होता है, अन्नों के रूप में जागृत होता है। और फिर आगे जाकर के सम्राट आप है, विराट आप है, छंदान स्वराट आप है, छंदान से आप है, छंदों में भी एक वो, ये सारे का सारा आपत तत्व जो है वो सिर्फ पानी को हम पानी नहीं समझते थे, पानी की हम व्यंजनाएं जितनी हो सकती थी। हमने देखा कि प्राण जिसके क्षुब्ध हैं उसको पानी का घूंट पिलाते ही उसका प्राण स्थिर होने लगता है। इसलिए कोई भी संध्योपासन से पहले वो कहेंगे कि आचमन कर लो भाई, थोड़ा सा आचमन करने से प्राण जो है वो ठीक हो जाएगा, उसमें स्वस्थ हो जाएगा आपका प्राण। ये जितना जल तत्व है ये सारी सृष्टि उस जल के एक ही लपेट के अंदर वो सारी आ जाती है। ऐसे ही पांचों तत्वों के विषय में, अग्नि तत्व के विषय में आप सब लोग जानते हैं कि ऋग्वेद का बहुत बड़ा हिस्सा अग्नि देव के निमित्त। तो इन भूतों में, वायु में, वायुर्वाव संवर्ग, वायु है, आकाश है, इन सभी पांचों भूतों को हम लोगों ने सिर्फ एक भौतिक जड़ पदार्थ नहीं माना है, इसके अंदर हमने प्रयास किया है कि वो मैटर शैल बी लिट, in that वो स्पिरिट जो है, चेतना का जो कॉन्शियसनेस है, वो प्रकाश इस सारे भौतिक जगत में से, अगर आपका पोइटिक माइंड है तो पोइटिक माइंड में ये समस्त आपकी जो पांच भौतिक सृष्टि है, इसके भीतर में से भी आपको चिति का ये सारा जो दृश्य जगत है, ये अनावरित होता हुआ आपके साथ संवाद करता है। नदियां आपके साथ संवाद करती हैं, आप इनके ऊपर सिर्फ विजय पाने की चेष्टा ही नहीं करते हैं, वृक्ष संवाद करते हैं, पशु पक्षी संवाद करते हैं। तो इस तरह से ये हमारा जो दृश्य जगत है वही हमारा सौंदर्य है, वो आकर्षण का केंद्र है हमारा। और जो आकर्षण का केंद्र है, सौंदर्य की सबसे मुख्य परिभाषा मुझे ऐसे लगती है कि ये अलंकार या और जो कुछ भी है, ये सारे अलंकार वगैरह ये बाद में आते हैं। पहली जो बात आती है वो उसमें से आकर्षण है। जो दृश्य है वो दृष्टा को आकृष्ट करता है, और दृष्टा जो है वो दृश्य से मोहित, वो दृश्य से अभिभूत होकर के दृश्य के बारे में स्वयं उसके बारे में बहुत कुछ उसको गौरव प्रदान करता है। तो परस्परम भावयन्तः श्रेय परमवाप्स्यति, इस तरह से दृष्टा दृश्य को, दृष्टा हम लोग जो हैं परंपरा के जो अनुसार चलने वाले लोग थे, परंपरा अनुयायी लोग, वो लोग दृष्टा के रूप में एक विशेष संस्कार को लेकर के सौंदर्य बोध के साथ जीते थे। सौंदर्यम संस्कार है, रुचि, इसलिए। और दृश्य जो था वो हमारे यहाँ का भारतीय जो प्रकृति है, भारत की यहाँ की जो प्रकृति है, इसकी गरिमा का आधुनिक कवियों ने भी बहुत गान किया है। भारती का स्तवन जब करते हैं लोग तो भारत भूमाता स्तोत्रम, तो उसका आप जानते हैं कि वंदे मातरम के रूप में एक पूरे का पूरा महान मंत्र खड़ा कर दिया गया। तो वो सारा हमारा सौंदर्य बोध जो है, वो काव्यात्मक बोध जो है, उसके माध्यम से ये vasant हमें प्रेरणा देता है। और इस vasant के दिन हम सरस्वती की विशेष रूप से, क्योंकि यदि हमारा ज्ञान और कर्म ये सारस्वत रसमय साधना के साथ नहीं चलेगा, ये सरस के रस के साथ नहीं चलेगा, उस आपद तत्व के साथ नहीं चलेगा, तो ये जड़ मात्र बन के रह जाएगा। इसलिए ये vasant के इस अवसर के ऊपर जब प्रकृति अपने आप को उन्मुक्त करने के लिए तैयार है और हमारे भीतर भी चेतना का संचार हो रहा है, तो मैं समझता हूँ कि हमें उस दृष्टि से अपनी परंपरा को ठीक से समझने का प्रयास करना चाहिए। और जैसे भी तो रसमयता जो है vasant का, ये रसमयता है जो पूरा वर्ष आगे प्रेरित करती है। इसलिए तंत्र जो है वो ये कहता है, मधुर रसात्मने vasant ऋतवे नमः। मधुर रस प्रधान इस vasant ऋतु को हम प्रणाम करते हैं। इन शब्दों के साथ मैं समझता हूँ आप लोगों को मैंने जो बात कही है ठीक लगी होगी। धन्यवाद।
धन्यवाद डॉक्टर साहब। आपका इस व्याख्यान से मेरे मन में बहुत सारी बातें और उभर कर आई हैं। ऐसा लगता है कि vasant जो है वो संबंध है शायद पृथ्वी और सूर्य का, वो आपस का कोई एक संबंध है जिसे शायद vasant कहना चाहिए, क्योंकि वहां नई सृष्टि जन्म लेती है। दूसरा पक्ष जो है कि सरस्वती का जो संबंध सारस्वत पूजन का है, वो ये है कि ये जो नया जन्म ले रहा है, प्रकृति में जो परिवर्तन आ रहा है, वो कैसे हमारी वाणियों में अभिव्यक्त हो और हम एक नव संचार के साथ नई भाषा के नए अर्थों के साथ कैसे जीवन को अग्रसर करें, तो शायद सरस्वती पूजन इसीलिए शायद होगा। मुझे ठीक से नहीं मालूम, लेकिन ये मुझे पक्ष आज कुछ समझ में आ रहा है कि सूर्य, पृथ्वी और वाणी, इन तीन का जो ये त्रिकोण बनता है, ये शायद vasant और इधर। और एक जो पक्ष आपने और रखा था जो कि बहुत सूक्ष्म पक्ष है और उसे और एक्सप्लोर करने की आवश्यकता है, विश्लेषण करने की, वो है मधु पक्ष। सरस्वती का वाणी का मधु पक्ष जो है वो क्या है, उसका जो आप उस वक्त चर्चा कर रहे थे, लेकिन वो बीच में कभी और अपेक्षा रखेगी चर्चा की। लेकिन इससे पूर्व मैं चाहूंगा कि यदि किसी का कोई प्रश्न है तो वो हमारे साथ साझा कर सकता है, कोई जिज्ञासा है तो हमारे साथ प्रोफेसर बीना अग्रवाल जी भी जुड़ी हुई हैं और डॉक्टर उमा जैन भी जुड़ी हुई हैं, मेघना भी हैं। तो यदि किसी का कोई प्रश्न है तो प्लीज आप पूछ सकते हैं, कोई जिज्ञासा है किसी तरह की तो, और फिर उसके बाद हम समापन की ओर अग्रसर होंगे। मैडम बीना जी, आप कुछ कहना चाहेंगे? मैडम बीना, आप सुन पा रही हैं? मुझे नहीं पता। हाँ, चलिए, यदि किसी और, हाँ आ गई हैं।
हाँ, तो मैं थोड़ा सा वो कालिदास वाले प्रसंग के, जब वो वसंतोत्सव मनाना निषेध कर दिया था और कलियां जो आधी खिली हुई थी वो रुक गई थी, और ये मतलब ये एग्जिगरेशन है वर्णन का, और मतलब वो वाकई पूजन उस तरह से vasant का होता था क्या कि वो आम्र मंजरी का वो दिया जाता था कामदेव को?
<laughs>
तो वाकई ऐसा हो सकता है, ऐसी परंपरा रही हो जहाँ वसंतोत्सव में पूजन किया जाता हो, तो थोड़ा सा उस विषय में भी बात हो सकती है।
वो एक समय, एक पीरियड में कई उसको, क्योंकि प्रदेश भेद से, क्योंकि ये जो एक हमारा एक दृष्टि रही है कि मौलिक दृष्टि अगर ठीक है आपकी, तो उसमें ये जो मदनोत्सव की बात आती है वो उसमें ये पूर्वी भारत में एक संभवतः ये परंपरा 10वीं 12वीं शताब्दी 11वीं शताब्दी तक ये चलती रही, जो बाद में मेरा ख्याल है उसका नहीं रहा। तो उसमें एक कलश के ऊपर, घट के ऊपर ये काम की स्वर्ण मूर्ति। अब ये काम जो है हमारे लिए दरअसल उस तरह की आज जो जैसा हम समझते हैं, आज हमारा काम के प्रति जो दृष्टिकोण है वो एक नितांत भिन्न हो गया है। लेकिन अगर आप शैविज्म को जानती हैं, तंत्र और आगम को, तो उसके अंदर कामस्तदग्रे समवर्तताधि मनसो रेत प्रथमम यदासीत, वहाँ कामस्तु रवि प्रोक्तः। रवि जो है सूर्य को काम शब्द करके आगम के अंदर कहा गया है, तंत्र के अंदर। तो वो काम जो मदनोत्सव जो था उसमें सखा उसका vasant है, और ये है लोगों के अंदर एक उसमें जो अब जीवंतता को तो आप जो प्रकृति प्रदत्त जीवंतता है उसकी कितनी उपेक्षा आदमी करेगा। तो उस दृष्टि से एक समय में वो लोग जब मनाते थे तो कलश के ऊपर, घट के ऊपर वो स्वर्ण मूर्ति बना करके रख देते थे और आंखों के ऊपर वो सोने की पट्टी बांध देते थे उसके। और ऐसा मैंने सुना है कि ग्रीक उसमें में भी ये परंपरा थी कि वहाँ पर काम को प्रतिमा बना करके फिर उसको अंधा कर दिया जाता था। हम लोगों के यहाँ पर ये अंतर रहा कि हमने उसे कभी अंधा नहीं किया, हमने उसके चेहरे के, उसके आंखों के ऊपर स्वर्ण की पट्टिका बांध दी। ऐसा उल्लेख मिलता है ये लेकिन ये उत्सव जो है बुद्ध के आने के बाद बहुत काफ़ी स्थितियों में मंद पड़ गए, फिर ये मदनोत्सव वगैरह बहुत सारे लुप्त भी हो गए। तो लेकिन ये उसमें काम को जिस दृष्टि से हम लोग ग्रहण करते हैं उसमें मनु कह देते हैं कि कामात्मता न प्रशस्ता न चैवे हस्त कामता काम्यो ही वेदाधिगमः। वेद भी संकल्प मूलक है, संकल्प मूलक कामो वही यज्ञ संकल्प संभवा। ये काम जो है वो काम का मतलब एक विशेष शब्द के अर्थ में हमने सेक्स के अर्थ में उसको जोड़ दिया, ऐसा अर्थ नहीं है उसका। वो कमु कांतौ दीप्त्यर्थ का है, प्रकाशार्थक है काम शब्द का प्रयोग। संस्कृत में उसका इस अर्थ में प्रयोग जो है वो कहीं के उसमें पर उसमें आया है अंतर, वो प्रयोग उसका भौतिक रूप में हुआ है, लेकिन उसमें आगम में कामेश्वरी और कामेश्वर शिव के साथ जब प्रयोग करते हैं हम, तो वहाँ पर वो काम उसका वो प्रथम स्पंद है, इच्छा का जो स्पंद है वो उस इच्छा के स्पंद और इस ये वसंतोत्सव के अंदर जो सौंदर्य के प्रति अगर उन्मुखी भाव हमारा कलाओं के माध्यम से, जैसे मैंने आपको बताया कि संगीतोत्सव जो होते थे, संगीतोत्सव में श्रृंगार भी उसमें होता था, उसके अंदर रसमयता की बात भी होती थी, और श्रृंगम ही मनोतोद्भेद, श्रृंगार को परिभाषित संस्कृत में इस ढंग से किया गया है। तो उसमें बहुत सारी प्रथाएं हैं, वो उठी और बीच में मंद पड़ गई, तो दूसरे लोगों ने कहा नहीं ये पराशक्ति की ओर जाओ, ये क्या है, ये व्यवहारिकता जो है ये अपराओं का, अपरा विद्याओं के चक्कर में मत ज्यादा पड़ो ऐसा।
जी। <chuckles> मैडम और कुछ?
नहीं, बहुत संतुष्ट हुआ, प्रश्न का उत्तर मुझे मिल गया।
<chuckles> जी, जी। तो ये तो वाक़ई है कि जो लोक परंपराएँ हैं और शास्त्र परंपराएँ, उनके संबंधों को जानना बड़ा कई बार ना कठिन सा हो जाता है। पकड़ में नहीं आती कि इनका संबंध कैसे बनाएँ और कैसे तालमेल बिठाए आदमी। और बहुत सारी परंपराएँ तो जैसा कि आपने कहा लुप्त ही हो चुकी हैं या बहुत हद है तो वो विकसित रूप में हमारे पास अब पहुँच रही हैं। तो निश्चित
उसमें जिक्र आता है ये वैशाली के उधर गणिकाएं जो थी वो सेलिब्रेट करती थी मदनोत्सव, लेकिन वो आम पब्लिकली ऐसा उसका प्रचलन का जिक्र मैंने नहीं पढ़ा।
हुँ। नहीं है।
जी। अच्छा, एक मेरा भी प्रश्न है कि ये जो ये तो चलिए हो गई शास्त्रीय पक्ष से बात, लेकिन जो ये हमारे साधु संत रहे हैं, जो बिल्कुल शास्त्रीय दृष्टि से अनपढ़ जिन्हें हम कहते रहे हैं, यही मानते हैं, तो उन लोगों की ये जो सारस्वत साधना है, उसके बारे में क्या कहेंगे?
हाँ।
क्योंकि उन्होंने तो जैसी उल्टबासियां भी लिखी और जिस तरह के उनके अनुभव हमारे सामने आते हैं, वो अपने कविताओं में शेयर करते हैं, उस बारे में एक संक्षिप्त सी टिप्पणी करके फिर समाप्त करेंगे।
उसमें ये टिप्पणी है केवल मात्र कि जो अंदर और बाह्य का मैंने जिक्र शुरू में किया था कि हमारा एक बाह्य जगत है और उतना ही उससे भी बड़ा कहीं हमारा आंतरिक जगत है। आंतरिक जगत में हम परा विद्याओं के माध्यम से हम परा के पक्ष में जाते हैं और परा की ही छाया जो अपरा विद्याएं हैं, ये अपरा विद्याओं में भी उसके हमारा जो है सरस्वती के दोनों क्षेत्र हैं, परा और अपरा। अब इसमें एक शब्द जिसका नहीं जिक्र हुआ वो आप लोगों ने से किसी ने भी नहीं है, वो कि हंसासिनी, ये भगवती क्या है, शुक्लाम ब्रह्म विचार सार परमाम आद्याम जगत व्यापिनीम वीणा पुस्तक धारिणीम वैदान जाड्यांधकारापहाम हस्ते स्फाटिक मालिकाम भी दशति। हाथ में स्फाटिक मालिका, ये 50 अक्षरों की वर्णमाला जो है हमारी वर्णमाला की स्फटिकाक्षमाला, और स्फटिकाक्षमाला मालिकाम विदधतीम पद्मासने संस्थिताम। और आसन भी कौन सा है, कमल का आसन जैसे पद्मासन जो है वो कमल की अनुकृति है। पद्मासने संस्थिताम वंदे ताम परमेश्वरी भगवती। लेकिन आगे अगला जो उसमें या कुंदेन्दु तुषारहार धवला या शुभ्र वस्त्रावृता या वीणा वरदंड मंड, वीणा वरदंड, अब वीणा का बांसुरी नहीं पकड़ाई हाथ में, डमरू नहीं पकड़ा दिया, सरस्वती के हाथ में, शिव के हाथ में डमरू पकड़ाया। यहाँ तंत्री नाद, तंत्री का जो नाद है, क्योंकि तंत्र जो है वो शक्ति का तंत्र है, शक्ति स्वयं तंत्र स्वरूपा है, इसलिए वहां पर वही इंस्ट्रूमेंट्स पकड़ाया गया कि जो उसके अंदर जो छंद, जो स्पंद बनता है, जो गति बनता है। तो सरस जो है वो गतिमती है, वो ऋतुरूपा है, इसलिए वो याकुंदेन्दु तुषारहार जा शुभ्र वस्त्रावृता या वीणा वरदंड मंड रचिता या श्वेत पद्मा या ब्रह्माच्युत शंकर प्रभृति देवै सदा वंदिता।
पंडित है।
सामाम पातु सरस्वती भगवती,
निशेष जाड्यापा।
जो निशेष जाड्य है उसका अपहरण करने वाली। लेकिन ब्रह्मा विष्णु और शिव ये शब्दानाम जननी तुमत्र भुवने वाग्वादिनी तुच्छ से, ये वाग, ये ब्रह्मा शिव सब, ये सब शब्द ब्रह्म नाद रूप ही हैं सबके सब। नाद ही इन मूर्तियों के रूप में प्रकट हो गया है, नाद ही इस मूर्त रूप में आ गया, शिल्प रूप में आ गया है। समझे? तस्मात् नादात्मकम जगत, ये जगत जो है ये सारा नादात्मक जगत है, नाद में ही सारा का सारा व्यंजित हो रहा है। इसलिए vasant के अंदर रागों का नाम रखा गया vasant राग, vasant बिहार, vasant बहार। उसके अंदर रागों के अंदर भी vasant अनुप्रविष्ट हुआ कि vasant के स्वरों के अंदर, उसके स्वरों के अंदर एक चेतना की जो उच्छलता है, उस उच्छलता का अनुभव भी तो होना चाहिए ना कभी आपको।
जी जी।
आप शब्दों में पढ़ते रहे हो उच्छलता उच्छलता, लेकिन उस उच्छलता को अनुभव कभी किया नहीं आपने, तो उस उच्छलता को क्या करेंगे फिर उस शब्द को? वो उसमें शब्द मात्र के ज्ञान से तो वाचिक ज्ञान न नहीं का जो कालिक का टीका तो और नहीं ठीक है। तो सिर्फ हम शब्द का ही रेपिटेशन करते रहे और कि शिव जो है वो आनंद में उच्छलता है जी सारा जगत, लेकिन उस उच्छलता का अनुभव भी तो होना चाहिए। तो vasant जो है उस प्रकृति जो है अपने अंदर से उच्छलता में आती है, अंदर से बाहर को फेंकती है, बीजों को अंकुरित होने की शक्ति सामर्थ्य देती है। हमारे अंदर भी इच्छाओं का एक नया प्लान, पूरे वर्ष का नया चार्टर एक देती है। तो उसमें अध्यात्म में भी वो देती है और भौतिक जगत में भी देती है।
जी।
भौतिक जगत में भी उस सारस्वत साधना से ही आपका भौतिक जगत व्यवस्था और शासन अनुशासन में चल रहा है। और जो परा में है वहाँ पर भी जो योगानुशासन है, वो योगानुशासन जो है वो भी परा विद्या उसी सरस्वती के ही दोनों पंख हैं। लेकिन इसमें हंस शब्द का प्रयोग करते हैं कि हंस वाहिनी है वो। हंस वाहिनी, हंस जो है उसका आप लोग जानते हो कि दूध और पानी को मिला दिया जी तो उसमें हंसे यथा क्षीर में बाम्बू मध्यात, हंस जैसे जल से पानी को अलग करता है। तो विवेक, ये विवेक हमें परा में और अपरा में दोनों में चाहिए।
जी।
ये हंस शब्द जो है इसका प्रयोग बड़ा महत्वपूर्ण, और कहीं कहीं पर सरस्वती का वाहन मयूर बना दिया है, लेकिन मुख्य वो हंस ही है, परमहंस, जिसे सन्यासियों ने अपने आप को परमहंस कहना शुरू किया क्योंकि पराविद्या की ओर चले गए।
तो वो जो हंस है वो नितांत शुभ्र, वो श्वेत पद्मासना है, ज्ञान का तत्व का जो मौलिक रूप है, परा का जो शुद्ध रूप है, वो तो श्वेत रूप ही है, वो शुद्ध सत्व है, शुद्ध नैर्मल्य है।
जी।
तो वो हंस जो है उनका, उसको हंस पद को ये योगियों ने अपने अंदर कहा कि ये जो प्राण का ऊपर जाना है और अपान, प्राण और अपान ये दो पंख हैं, ये हंस जो है मेरे भीतर उड़ रहा है, ये प्राण और अपान दोनों इस पंख हैं उसके, और ये जीव जो है वो हंस हंसा उड़ रहा है। द्वैतवादियों लोगों ने अहंस है और उस तरह से, और दूसरे लोगों ने अजपा जप के रूप में उसको हंस शब्द का प्रयोग किया, किसी ने अहम सह हंस सोहम इस ढंग से प्रयोग किया। लेकिन उसी सरस्वती के माध्यम से वेदांतियों ने कहा कि नहीं, वो त्वम पद का शोधन करके, त्वम पद को सारस्वत बना करके फिर तत्पद के साथ उसका योग किया जाए तो उसमें मनुष्य का चैतन्य मुक्त होगा, निश्चित रूप से ऐसा संभव है।
जी।
हंस पद के ऊपर चर्चा काफी होनी चाहिए, पर अब समय की सीमा है।
जी, जी। बल्कि मैडम की बात सुन के मुझे एक और विचार आ रहा है कि एक चर्चा हम कभी रखें कि देवताओं को किसी तरह से उनका जो रूप और उनके साथ जितने भी पुष्प आदि जुड़े हुए हैं, उनको किस तरह से समझा जाए, वो क्यों रखे गए होंगे।
या या
जैसे कि आपने अभी बात की कि भई ये साथ में तंत्रिक वाद्य दिया गया है, कमल दिया गया है और जो मुकुट और जो बाकी चीजें दी गई हैं, उस तरह से शिव, ये जो देवताओं की डिकोडिंग है और इसके पीछे मनोविज्ञान क्या रहा है, समाज विज्ञान क्या रहा है, इस पे भी मुझे लगता है चर्चा निकट भविष्य में हमें करनी चाहिए।
या या और निश्चित रूप से उसमें सौंदर्य के साथ
हाँ, देवताओं के निर्माण प्रक्रिया या विद्या जो भी आप कहें, वो क्या रही है। <chuckles> तो मुझे लगता है कि वो बड़ा एक सुखद अनुभव हो सकता है।
वो चर्चा संभव है।
हाँ जी, हाँ, क्योंकि ये अपने आप में हैरान करने वाली बात है कि सारा का सारा सौंदर्य इस तरह से है कि एक तरफ शस्त्र भी दे दिया, शास्त्र भी दे दिया और पशु भी जोड़ दिए, सब कुछ ही जोड़ दिया उनके।
हाँ,
तो इसको मुझे लगता है कि ये एक चर्चा निकट भविष्य में। क्यों मैडम, वीना जी क्या कहते हैं आप?
निश्चित रूप से, और कोशिश करेंगे एक दो देवताओं से ज्यादा नहीं लें ताकि डिकोडिंग ज्यादा बेटर हो सके। एक एक दो दो देवताओं को ही लें, क्योंकि देवियों को मतलब जो एक दूसरे से जुड़ सके या जिनका एक्सप्लेनेशन आसान हो या जो भी है, ये बहुत उपयोगी रहेगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है मैम। तो एक दायित्व फिर आप वर्ण कर लें आज के दिन, कम से कम एक देवता का तो आप ले लीजिए, क्योंकि आपका तो वो कश्मीर शैविज्म है ही है, तो शिव का आप ले लीजिए।
ठीक,
शिव का कोशिश करूंगी, शिव का ही कर सकती हूँ, बाकी तो बहुत मुश्किल है। शिव के लिए थोड़ा सा कोशिश कर लूंगी मैं।
बहुत अच्छा, बहुत।
ठीक है मैम, तो निकट भविष्य में ले लेते हैं और लोगों से भी मैं पूछ लेता हूँ, छोटा छोटा करके अगर इसका डिकोडिंग हो सके तो हम देखते हैं।
हाँ। हम्म।
तो आज के ये कार्यक्रम बहुत महत्वपूर्ण था बहुत सारे अर्थों में, क्योंकि कई सारे पक्ष हमारे सामने उभर कर आए हैं सारस्वत साधना के, और सरस्वती की तरह ही, नदी की तरह ये भी सारस्वत साधना कुछ लुप्त प्राय सी है, और जो कुछ भी है वो बहुत कुछ हमारे सामने नहीं है। और सारस्वत साधना मुझे लगता है कि अंग्रेजी के प्रभाव में ओवर इंटेलेक्चुअलाइज हो गई है, तो उससे हमें थोड़ा सा सावधान होने की आवश्यकता है, और जिसे वेलबींग कहा जाता है उसकी ओर अग्रसर होने की आवश्यकता है। तो उसको भी फिर कभी मौका लगा तो उस पक्ष पे भी चर्चा करेंगे कि सारस्वत साधना का वेलबींग पक्ष क्या है और कैसे उसको विकृति के बारे में थोड़ा सावधान रहते हुए कैसे हम उस साधना को अग्रसर करें अपनी परिस्थितियों में, तो उसको हम खोजने की कोशिश करेंगे। तो आज की चर्चा के लिए मैं धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ आज के मुख्य वक्ता डॉक्टर रमाकांत आंगिरस जी का, मैडम वीना अग्रवाल जी का, जो जयपुर से हमारे साथ जुड़ी हैं, राजस्थान विश्वविद्यालय में हेड रही हैं संस्कृत विभाग की, और उनके साथ ही डॉक्टर उमा जैन जी, डॉक्टर लवलीन यमुनानगर से, सहारनपुर से, और डॉक्टर अनीता जैन विपुला। डॉक्टर अनीता जैन विपुला जी को अभी पुरस्कार भी मिले हैं इनके कविताओं के लिए, इनके लेखन के लिए, और उसके अतिरिक्त हमारे साथ और भी जुड़े हुए जो लोग हैं, मैं उन सब के प्रति अपना आभार व्यक्त करता हूँ कि हमारी दृष्टि का विकास भी हुआ, उसमें गहराई भी आई और कुछ नए तथ्य भी उभर के आए हैं ताकि हम और आगे अग्रसर हो सकें विचार के क्षेत्र में भी और जीवन के क्षेत्र में भी। तो इन्हीं सब शब्दों के साथ मैं आप लोगों का धन्यवाद करता हूँ। और यदि किसी ने लिंक भरा ना हो, फॉर्म नहीं भरा हो, तो प्लीज भर दीजिएगा। मैंने शेयर कर रखा है, 2-3 बार कर दिया है, तो आप उसको भर सकते हैं। और इन्हीं सब शब्दों के साथ बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। और आप लोग अब मीटिंग छोड़ सकते हैं। धन्यवाद।
मैं मीटिंग क्लोज कर रहा हूँ, आप सभी लोग जो है वो छोड़ सकते हैं मीटिंग अपनी इच्छा से।
अरे
thank you everyone, धन्यवाद सभी का।
मेघना।